हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका Study Rule में। फ्रेंड्स, आज हम लोग इस वीडियो में सीखेंगे dvighat samikaran के बारे में। ठीक है, dvighat samikaran के बारे में आप लोग इस वीडियो को क्या करिएगा, ध्यान से देखिएगा। इसमें हम सारी चीज़ों को बताएंगे आपके कि dvighat samikaran के मूल क्या होते हैं, मूल कैसे निकाले जाते हैं, मूलों की प्रकृति क्या होती है, ठीक है ना। तो आप लोग इस वीडियो को एकदम ध्यान से देखिएगा, ठीक है ना। तो सबसे पहले देखिए कि जो dvighat samikaran का सूत्र क्या होता है, ठीक है ना। सबसे पहले हम लोग जानेंगे कि dvighat samikaran का जो फॉर्म होता है, मतलब स्टैंडर्ड तौर पे उसका समीकरण क्या होता है, ठीक है ना। तो देखिए इसका जो समीकरण होता है, समीकरण क्या होता है आपका कि ax square, ठीक है ना, ax square plus bx, ठीक है, ax square plus bx plus c equal to 0, ठीक है ना, प्लस c equal to 0, ठीक है। यही आपका क्या होता है dvighat samikaran का, मतलब स्टैंडर्ड तौर पे जो इसका सूत्र होता है यही होता है, ठीक है ना। यहाँ पे ए बी की जगह और सी की जगह कुछ भी हो सकता है संख्या के तौर पे, ठीक है ना। क्या होगा, कुछ भी हो सकता है, 2 4 5 जो भी हो जाए, ठीक है। तो ये था आपका dvighat samikaran का सूत्र, ठीक। अब देखेंगे कि dvighat samikaran के मूल क्या होते हैं, ठीक है ना। देखिए इसके मूल कितने प्राप्त होंगे, दो मूल प्राप्त होंगे। क्यों? क्योंकि ये इसके यक्स पे कितने घात हैं आपके, दो घात है ना। जैसे यक्स के पावर 2 है तो इसके मतलब है कि इसके जो मूल प्राप्त होंगे वो दो मूल प्राप्त होंगे, ठीक है ना। कितने मूल प्राप्त होंगे, दो मूल प्राप्त होंगे। यदि यहीं पे यक्स के पावर 3 रहता तो यहाँ पे इस समीकरण का जो मूल प्राप्त होते हैं कितने प्राप्त होते हैं, 3 प्राप्त होते हैं, ठीक है ना। तो यही उस पर डिपेंड करता है यक्स के पावर के रूप में, ठीक है ना। और इसका नाम ही है आपका द्विघात। द्विघात मतलब दो घात है, और ये इसका जो मूल भी प्राप्त होंगे, कितने प्राप्त होंगे, दो मूल प्राप्त होंगे। तो जो हम लोग मूल लेते हैं वो कितना लेते हैं, दो मूल लेते हैं। कौन कौन से मूल, अल्फा और बीटा, ठीक है ना। ये आपको मतलब आपको सिंबल है एक तरह से इंडिकेट करने के लिए कि आपके मूल जो होते हैं इसको क्या लेते हैं, अल्फा और बीटा, ठीक है ना। अब देखिए, अब दे देता है आपको कि dvighat samikaran के यदि दे दे कि dvighat samikaran ये आपका दिया हुआ है तो आप उसके मूल प्राप्त करिए, ठीक है ना। मूल कौन कौन से होंगे, हमने तो जान लिया कि अल्फा और बीटा, तो मूल कैसे निकालेंगे हम लोग, उसका क्या होता है, फार्मूला होता है, ठीक है। तो फार्मूला क्या होता है, अल्फा होता है माइनस बी आपका माइनस बी प्लस रूट में क्या होता है आपका b square minus 4ac, ठीक है ना। रूट में ये आप जान जाइए कि माइनस अरे b square minus 4ac पूरे के बटा का रहेगा आपका, पूरे के बटा रहेगा आपका 2a, ठीक है ना। माइनस बी प्लस रूट में b square minus 4ac upon 2a। और एक तो अल्फा का वैल्यू हो गया ये, यहीं पे अब हम लोग जानेंगे कि बीटा का वैल्यू क्या होता है। तो बीटा का भी वैल्यू यही होता है, बस यहाँ पे जैसे प्लस लगा हुआ है वहां पे क्या लग जाएगा, माइनस लग जाएगा, ठीक है ना। क्या लग जाएगा, माइनस लग जाएगा। तो ये हो जाएगा माइनस बी माइनस रूट में क्या होगा, b square minus 4ac पूरे के बटा कितना रहेगा आपका 2a रहेगा, ठीक है ना। तो इसके दो मूल प्राप्त होंगे, ठीक है, दो मूल प्राप्त होंगे, alpha equal to minus b plus root में b square minus 4ac upon 2a और माइनस बी, यहाँ पे बस माइनस लग जा रहा है, बस आपको फार्मूला वही है आपका। यहाँ पे देखिए प्लस है और यहाँ पे क्या है आपका माइनस है, ठीक। अब हम लोग जानेंगे कि ये b square minus 4ac क्या होता है, ठीक है ना। तो इसके चीज के लिए उसको हम दिखाते हैं आपका d, ठीक है, जिसको डिस्क्रिमिनेंट या विविक्तकर बोलते हैं, जहां से हम लोग जानेंगे मूलों की प्रकृति के बारे में। यदि हम लोग d को जाने तो d बराबर होता है आपका b square minus 4ac, ठीक है ना। इसका फार्मूला होता है आपका d बराबर b square minus 4ac, जो d को बोला जाता है विविक्तकर, ठीक है ना। इसको क्या जानते हैं, विविक्तकर, विविक्तकर, ठीक, विविक्तकर इसको बोलते हैं डिस्क्रिमिनेंट। D बराबर b square minus 4ac। यहीं से हम लोग जानेंगे कि मूलों की प्रकृति के बारे में, ठीक है ना। यदि यहाँ से हम लोग नीचे देखेंगे कि यदि d, जो d है आपका is greater than मतलब बड़ा हो जीरो से, जीरो से जब बड़ा रहता है तो जो मूल होते हैं उस समीकरण के जो मूल होंगे वो मूल क्या होंगे, असमान होंगे, मूल असमान होंगे और क्या होंगे आपके भिन्न होंगे, मूल असमान और भिन्न होंगे। भिन्न मतलब अलग अलग मूल प्राप्त होंगे। मतलब आपको यहाँ से समझ जाइए कि यदि हमारा कोई समीकरण दे दिया जाए, समीकरण मतलब dvighat samikaran दे दिया जाए, यदि यहाँ से हम लोग पूछ दे कि इस समीकरण के मूल कैसे प्राप्त होंगे, मतलब उसके आपकी क्वालिटी क्या होगी, तो उसको आपको d निकालना पड़ेगा। d निकालने के लिए आपका मतलब कि b square minus 4ac का वैल्यू निकालेंगे। यदि मान लीजिए वही b square minus 4ac मान लीजिए 4 आ गया, ठीक है ना, 4 आ गया, इसका मतलब क्या है कि d बड़ा है ना, जीरो से बड़ा है, मतलब 4 क्या है जीरो से बड़ा है, इसलिए उसके जो मूल प्राप्त होंगे वो असमान प्राप्त होंगे और भिन्न मतलब अलग अलग प्राप्त होंगे, ठीक है ना। ये तो पहला हो गया। दूसरा क्या होता है आपका, दूसरा यदि d का वैल्यू जीरो के बराबर आ जाता है, ठीक है ना, यदि d का वैल्यू जीरो के बराबर हो जाए तो मूल क्या होंगे, समान प्राप्त होंगे, ठीक है, मूल समान प्राप्त होंगे और वास्तविक प्राप्त होंगे, ठीक है ना। ये दोनों चीज देखिए हमने एक ही चीज लिख दिया है, असमान और भिन्न, ठीक है ना। यहाँ पे हमको लिखना चाहिए था क्या, वास्तविक, वास्तविक और भिन्न होना चाहिए, ठीक। यहाँ पे लिख लीजिएगा वास्तविक, वास्तविक मतलब वो जो मूल होंगे वास्तविक या रियल होंगे और भिन्न होंगे, अलग अलग होंगे। और इसके मूल क्या होंगे, ये भी वास्तविक ही होता है और समान होगा, ठीक है ना। ये भी क्या होंगे, वास्तविक होंगे, इतना हो गया। अब तीसरा होता है जो आपका, तीसरा क्या होता है आपका कि d is less than 0, मतलब 0 से छोटा है, ठीक है ना। यदि d का वैल्यू 0 से छोटा मिले तो उसके मूल क्या होंगे आपके, काल्पनिक होंगे। क्या होंगे आपके, काल्पनिक होंगे। देखिए आप यदि यहाँ पे आपको नहीं समझ में आ रहा है तो हम क्वेश्चन को लेंगे तब आपको समझ में आ जाएगा पूरी तरह से कि ये है क्या चीज तीनों, ठीक है ना। तो मूल क्या होंगे, यदि d का वैल्यू 0 से छोटा प्राप्त होता है तो उसके मूल क्या होंगे, काल्पनिक प्राप्त होते हैं, ठीक है ना। तो अब इसके हम लोग क्वेश्चन देखेंगे और ये चीज है जो मूलों की प्रकृति के बारे में हम लोग इस जो वीडियो में देख रहे हैं। अब देखिए इसमें क्वेश्चन लेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा, ठीक है ना। देखिए जैसे हमने पहला क्वेश्चन ले लिया, ठीक है ना। पहला क्वेश्चन क्या है हमारा कि समीकरण 2x² + 8x + 8 = 0 के मूलों की प्रकृति बताइए। अब देखिए यहाँ पे दे दिया ना क्वेश्चन कि आप यहाँ पर आपको बताना पड़ेगा कि इसके मूल कैसे प्राप्त होंगे, मतलब किस तरह के रहेंगे। तो ये देखिए हम लोग तभी जान सकते हैं जब हम लोग b² - 4ac का वैल्यू निकाल लेंगे, ठीक है ना। तो d बराबर हम लोग निकालेंगे क्या, b² - 4ac। अब जानिए कि हम लोग इसमें से b क्या लेंगे, a क्या लेंगे, c क्या लेंगे, ये तो चीज आपको जानना पड़ेगा, ठीक है ना। तो हमने आपको बताया था कि जो dvighat samikaran का जो सूत्र होता है क्या होता है आपका कि ax² + bx + c = 0, यही बताया था ना हम आपको। तो यहाँ पे देखिए कि x square का जो गुणांक है a है, यहाँ पे x square का गुणांक 2 है, मतलब एक a बराबर क्या हम लेंगे, 2 लेंगे, ठीक है ना। तो यहाँ पे हम लोग लिख ले रहे हैं कि a बराबर 2, ठीक है। वैसे ही b बराबर क्या हो जाएगा आपका, x का जो गुणांक है, x का गुणांक 8 है, तो यहाँ भी आपका 8 हो जाएगा। और c बराबर क्या हो जाएगा आपका, c बराबर भी 8 हो जाएगा। देखिए यहाँ पे c की जगह पे 8 है, ठीक है। यहाँ से आप लोग समझ गए। अब देखेंगे जब इतना हो गया तो अब देखेंगे क्या कि b square का मतलब 8 का स्क्वायर, ठीक है ना, 8 का स्क्वायर माइनस 4 गुणते a बराबर क्या है आपका 2 है और c बराबर क्या है आपका 8 है, तो यहाँ पे लिख लेंगे 8, ठीक है। समझ में आ गया आप यहाँ तक। अब देखेंगे 8 का स्क्वायर क्या होता है, 64 होता है, माइनस ये देखिए 4 दुना के 8 और 8 गुणे 8 बराबर कितना हो जाएगा, 64 ही आ रहा है, मतलब 64 माइनस 64, तो इतना बराबर क्या आ गया, मतलब 0, मतलब d की वैल्यू हमारी क्या आ गई, 0 प्राप्त हो गई। तो हमने आपको बताया था जब d का वैल्यू 0 हो जाता है तो उसके मूल क्या होते हैं, उसके मूल क्या हो जाएंगे, समान होंगे। मूल क्या होंगे, समान होंगे और क्या होंगे, वास्तविक होंगे।
वास्तविक होंगे, ठीक है। मूल समान भी होंगे और वास्तविक होंगे, और यही आपको बताना रहेगा, ठीक है ना, कि समीकरण के जो मूल प्राप्त होंगे वो समान होंगे और वास्तविक होंगे। यहाँ पे हम लोग मूल को निकाल नहीं रहे हैं, ठीक है ना। मूल को निकालने के लिए हम वहां से क्या करेंगे, गुणनखंड विधि लगाएंगे, चाहे जो भी है वो हम आपको अगले वीडियो में बताएंगे, ठीक है ना। तो ये वाला क्वेश्चन आपको समझ में आ गया। दूसरा क्वेश्चन देखेंगे इसमें। देखिए अगला क्वेश्चन इसमें देखेंगे, दे दिया क्वेश्चन आपका कि समीकरण 2x² + 5x + 4 = 0 के मूल होंगे, ठीक है ना। ऐसे क्वेश्चन आपको पूछ लेगा कि आपके मूल क्या होंगे, अब यहाँ आपको बताना पड़ेगा, ठीक है। तो देखेंगे इसका सॉल्व कैसे करेंगे। फिर हम लोग क्या निकालेंगे, d बराबर भी निकालेंगे ना, b² - 4ac। अब देखेंगे कि b का वैल्यू यहाँ पे क्या है, b बराबर मतलब क्या होता है, x का जो गुणांक होता है, x का गुणांक मतलब 5 है, तो यहाँ पे लिखेंगे 5 का स्क्वायर माइनस 4 गुणते a का वैल्यू कितना है, x square मतलब 2 है यहाँ पे, c का वैल्यू क्या है 4 है, यहाँ पे 4 लिख लेंगे बस, ठीक है। ये हो जाएगा 5 5 25 माइनस 4 दूना के 8 चौका 32, ठीक है ना, 32 हो जा रहा है। अब देखेंगे कि इसको यदि हम लोग घटाएंगे तो ये आएगा -7, ठीक है। घटाएंगे तो कितना आएगा, -7 आएगा। जब d का वैल्यू मतलब यहाँ पे -7 आने का मतलब क्या होगा कि d क्या है, 0 से भी छोटा है। D क्या है, 0 से भी छोटा है। जब छोटा रहता है तो उसके मूल क्या प्राप्त होते हैं, काल्पनिक प्राप्त होते हैं, ठीक है ना, काल्पनिक। हमने आपको ऊपर बताया भी था कि इसके मूल क्या होंगे, आपके काल्पनिक प्राप्त होंगे, ठीक है ना। ये 0 से छोटा प्राप्त हो गया ना, इसके वजह से इसके मूल क्या होंगे, काल्पनिक प्राप्त होंगे। देखिए अब देखेंगे अगला क्वेश्चन, ठीक है ना। ये वाला जो क्वेश्चन है बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और आपके एग्जामों में पूछा भी जाता है ये वाला क्वेश्चन। ये हमेशा क्वेश्चन आपके एग्जाम में आएगा ही आएगा, फिक्स है, ठीक है ना। क्या है आपका कि यदि समीकरण x² + kx + 7 = 0 के मूल बराबर हो तो k का मान ज्ञात कीजिए, ठीक है ना। k का मान यहाँ से हम लोग निकालेंगे, कैसे निकालेंगे देखिए। सबसे पहले ये समीकरण आपका दिया हुआ है तो के मूल बराबर है, मूल बराबर होने का मतलब क्या होता है आपका कि d बराबर 0 होगा, ठीक है ना। मूल बराबर तभी होता है ना जब d बराबर 0 होगा, और d बराबर क्या होता है आपका कि b² - 4ac, ठीक है ना, b² - 4ac। अब यहाँ पे देखेंगे कि इतना बराबर 0 भी लिख सकते हैं, क्यों लिखेंगे, क्योंकि मूल क्या है बराबर है आपका। और b का वैल्यू यहाँ पे निकालेंगे तो b का वैल्यू क्या होता है, k है ना यहाँ पे, तो k square लिखेंगे माइनस 4, a का वैल्यू यहाँ पे क्या है 1 है। जब x square का कुछ भी गुणांक नहीं है तो उसको आगे क्या होता है 1 होता है, और c का वैल्यू क्या है 7 है, तो 7 लिख लेंगे इक्वल टू 0, ठीक है। अब देखिए के स्क्वायर माइनस ये देखिए 7 चौका 28 हो जाएगा, इक्वल टू क्या हो जाएगा आपका 0 हो जाएगा, ठीक है ना, 0 हो गया आपका। यदि यहाँ से हम लोग k का वैल्यू निकालेंगे तो k के स्क्वायर इक्वल टू क्या हो जाएगा, 28 उधर जाएगा, तो समीकरण में हमने आपको बताया भी था कि जब माइनस का प्लस से हो जाता है तो ये हो जाएगा आपका 28 हो जाएगा, ठीक है ना। के स्क्वायर का वैल्यू आ गया 28। अब यहाँ से हमको के का वैल्यू निकालना है बस, तो क्या होगा के का वैल्यू हो जाएगा आपका, ये देखिए जब के लिखेंगे तो उधर जाएगा तो आपका रूट हो जाएगा ना, रूट करेंगे तो प्लस माइनस भी आगे लिखा जाता है, ठीक है, प्लस माइनस ये हो जाएगा रूट में 28। अब 28 को देखिए तोड़ेंगे हम लोग तो देखिए क्या हो जाएगा आपका, यहाँ पे हम आपको बता रहे हैं, देखिए 28 को लिखेंगे तो 7 गुणते 4 होगा ना, और 7 गुणते 4 होगा तो यहाँ पे 4 बाहर हो जाएगा, 2 मतलब 2 रूट में 7 हो जाएगा, ठीक है ना। देखिए 4 को हम लोग बाहर कर देंगे तो 2 हो जाएगा ना, 2 रूट में आपका 7 हो जाएगा। तो यहीं से हम लोग आंसर क्या लिखेंगे, देखिए इसको हम लोग लिख सकते हैं क्या, प्लस माइनस 2 रूट में 7, यही ना लिखेंगे 2 रूट में 7, और यही क्या हो जाएगा आपका फाइनली आंसर हो जाएगा, ठीक है ना। तो ये था आपका mulo ki prakriti के बारे में, ठीक है ना। इसमें हमने इतना ही लिया है। अब यहाँ पे हम अगले वीडियो में बताएंगे dvighat samikaran हल कैसे किया जाता है, मूलों का योगफल क्या होता है, मूलों का गुणनफल क्या होता है, अगले वाले वीडियो में हम आपको बताएंगे, ठीक है ना। तो ये वीडियो आप लोगों को कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताइएगा, और आप मेरे चैनल पर नए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।